हमारी पूजनीय लाल किताब के अंदर कुछ उपाय ऐसे बताए गए हैं जिनको किसी विशेष परिस्थिति में किया जाए तो ये उपाय अपना घंटों में असर दिखा देते हैं। आइए जानते हैं वो कौन से उपाय होते हैं और किन परिस्थितियों में ये किए जा सकते हैं। यदि आपको अपने मान सम्मान की चिंता हमेशा बनी रहती है और छोटी छोटी बातों को लेकर के लोग आपसे एडवाइस की जगह पर बहस करने लग जाते हो, यानी आपने किसी को अच्छी बात बताई और लोग आपसे भड़क करके लड़ाई करने लग जाते हो, तो आपको हर महीने में एक काला सफ़ेद कंबल किसी मजदूर आदमी को दान दे देना चाहिए, आप मंदिर में रखाएं। उपाय दिन के समय करिएगा। बीमारी बहुत ज़्यादा घर में बढ़ती जा रही है, डायग्नोज ना हो पा रही हो, दवाई खाते खाते आप थक गए हैं और किसी भी प्रकार से आपकी रिपोर्ट में बीमारी भी निकल के ना आती हो, तो आप अपने वजन के दसवें हिस्से का कच्चा कोयला प्रवाह कर दीजिएगा। कच्चा कोयला नहीं हो सकता तो आप इसकी जगह पे लेड भी ले सकते हैं जो बैटरी से स्क्रैप निकलता है। और एक बात यहाँ पर आपको बता देता हूँ, इनको आप गंदे नाले में प्रवाह नहीं करिएगा और रात के समय ये उपाय नहीं करिएगा। इसके अलावा आपको अपने कामकाज के अंदर हमेशा ग्रोथ मिलती रहे, आपके काम के लोग वैल्यू समझें, आपके प्रोडक्ट और आपकी सर्विसेज में लोग नुक्स निकाल करके आपको परेशान ना करें या आपके कॉम्पिटिटर आपके ऊपर हावी ना हो जाएं। इसके लिए क्या करें, ये उपाय जो बताने जा रहा हूँ ये आपको अपने बॉस की नज़र में भी इज्जत बढ़ाने में जरूर मदद करेगा। हर महीने में एक बार दस अंधों को भरपेट खाना जरूर खिला दें। जब आप इन उपायों को करते रहते हैं तो आप यकीन मानिए आपको रिजल्ट्स अच्छे जरूर मिलेंगे।